शुरू। गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पढ़ाई तुहर द्वार राज्य स्तरीय ऑनलाइन क्लास के संदर्भ में कक्षा सातवीं अध्याय दस आरेख के विषय में जानेंगे। मैं श्रीमती राजश्री साहू, शासकीय पूर्व माध्यमिक शाला सिवनी, ब्लॉक अभनपुर, जिला रायपुर, छत्तीसगढ़। तो आइए बच्चों, आज हम आरेख के विषय में जानेंगे। अब ये आरेख, आप लोगों ने, आप लोग ये नाम सुन रहे हैं आरेख, तो आरेख को हम इंग्लिश में कहते हैं ग्राफ। तो आप इसका प्रयोग भी कहीं ना कहीं आपने सुना होगा, देखा होगा। तो क्या आप बता सकते हैं कि आपने ग्राफ का प्रयोग कहाँ कहाँ किया है, किन किन चीज़ों में आपने देखा है, क्या आप बता सकते हैं? तो चलिए मैं ही बताती हूँ आज आप लोगों को, ठीक है। जैसे कि <clears throat> आरेख, जिसे हम ग्राफ भी कहते हैं, ठीक है। अब ये आरेख है क्या? तो आरेख सांख्यिकी का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है, बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है, जिसकी सहायता से आप बहुत से बहुत प्रकार की सूचनाओं को संकलित करते हैं और उसे एक कागज़ पर, जैसे कि ये कागज़ है समझ लीजिए, या एक समतल पर आप उन सूचनाओं को आप प्रदर्शित कर सकते हैं। तो आरेख का प्रयोग हम सूचनाओं को प्रदर्शित करने के लिए करते हैं, जिसका उपयोग हम सांख्यिकी में करते हैं, ठीक है। अब इसके अंतर्गत हमें कुछ चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए, कुछ शब्दों की जानकारी होनी चाहिए, कुछ बातों की जानकारी होनी चाहिए। वे शब्द क्या हैं, वे बातें क्या हैं, चलो हम लोग जानते हैं इसके बारे में। तो इसके पहले मैं आप लोगों को ये पूछना चाहूँगी कि जैसे कि आप अगर क्लास में बैठते हैं तो कैसे बैठते हैं? पंक्तिबद्ध बैठते हैं, है ना, कतारबद्ध बैठते हैं। जैसे कि ये एक क्लासरूम है, यहाँ पे शिक्षिका पढ़ा रही हैं और आप यहाँ पर बैठे हुए हैं। समझ लीजिए ये कुसुम है, ये हेमलता है, ये प्रवीण है, ठीक है, ये रीता है, ठीक है, ये ओम प्रकाश है, ठीक है। इसी प्रकार से कुछ बच्चे यहाँ पर लाइन से कतारबद्ध बैठे हुए हैं। तो क्या आप बता सकते हो यहाँ पर ओम का स्थान क्या है? ओम किस स्थान पर बैठा है? बिल्कुल, तो आप बताएँगे कि ये दूसरी पंक्ति से दूसरे स्थान पर बैठा हुआ है, दूसरी पंक्ति में दूसरे स्थान पर बैठा हुआ है। तो इस प्रकार से हम किसी भी इस हाँ बच्चों,
Good evening ma'am.
तो इस प्रकार से हम किसी भी बच्चे की स्थिति को आराम से बता सकते हैं कि वो बच्चा कहाँ बैठा है। जैसे कि मैं अगर पूछूँ कि कुसुम कहाँ बैठी है तो मैं बता सकती हूँ कि कुसुम जो है पहली लाइन में पहले ही स्थान पर बैठी है है ना? तो इस प्रकार से आप किसी भी बच्चे की स्थिति क्लास में बता सकते हैं। ये तो हो गई आपकी स्थिति। इसी प्रकार से आप अगर किसी दोस्त के यहाँ चलो घूमना, घूमने जाना चाहते हो, घूमने चले भी गए हो और आपको उस दोस्त ने पता बता दिया है है ना? ठीक है, आपको पता है कि वो फलाना फलाना मतलब मोती नगर में रहता है, रायपुर के मोती नगर में गली नंबर दो में ऐसा रहता है, ठीक है, इस प्रकार से आपको पता है। तो आप कैसे जाएँगे? उसके लिए आपको क्या ज़रूरत होती है? दिशाओं की ज़रूरत होती है कि उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, आपको दिशाओं के बारे में पता होना चाहिए, आपको दायां बायां पता होना चाहिए, ठीक है। तो समझ लीजिए आपके किताब में ही जैसे कि दिया हुआ है, अगला जो गतिविधि है मैं उसी के बारे में बात कर रही हूँ। पृष्ठ नंबर 120 में एक गतिविधि दी गई है, उसी के बारे में मैं बात कर रही हूँ कि चलिए हम चलते हैं अपने गांव या शहर की गली में चलते हैं, जहाँ पर एक कॉलोनी का चित्र दिया गया है या एक स्थान का चित्र दिया गया है, ठीक है। ये इस प्रकार से, ठीक है, ये दिया गया है। अब आपको बताना है, यहाँ पर कुछ बिंदुएं हैं, इसके बीच में कुछ गली के लिए रास्ता छूटा हुआ है, ये इस प्रकार से, और ये बीच में एक चौक दिया गया है। समझ लीजिए ये चौक है झंडा चौक, है ना। ये गोल जो है दिखाई दे रहा है, समझ लीजिए ये है झंडा चौक। अब इस झंडा चौक से मुझे कुछ जगह, जैसे कि समझ लीजिए एक ई बिंदु पर एक घर है, समझ लीजिए ये पी बिंदु पर एक घर है। अब मुझे इस बिंदु ये, ये जो घर है मुझे वहां तक पहुंचना है, तो मैं कैसे पहुंचूंगी? मुझे इन बिंदुओं पर जो घर दिखाई दे रहा है, ये कॉलोनी का चित्र है, एक सेंटर जो जगह दिया गया है वो है झंडा चौक। उस झंडा चौक से मुझे इस ई बिंदु पर एक घर है उस पर पहुंचना है, मुझे पी बिंदु पर एक घर है वहां पर पहुंचना है। समझ लीजिए ये पी बिंदु पर जो घर है वो प्रवीण का घर है, है ना। ई बिंदु पर घर है वो किसी विशेष या किसी भी बच्चे का घर है, ठीक है। तो मुझे वहां पर पहुंचना है, तो मैं कैसे पहुंचूं? और आपके लिए ये शर्त भी रखा गया है कि आपको कम से कम दूरी में इस घर को तय करना है और बिना मुड़े या एक ही बार मुड़ करके सीधे रास्ते, सीधे सीधे जा करके एक ही बार मुड़ करके आपको ये क्या करना है, इस घर को, घर के पास पहुंचना है। तो आप कैसे पहुंचेंगे? तो उसके लिए मुझे दिशाओं का पता होना चाहिए। तो जैसे कि हम एक समतल जगह पर दिशाओं को कैसे दिखाते हैं? उत्तर, दक्षिण, पूर्व और ये पश्चिम। ठीक है, तो आप चलिए, अब यहाँ पर ये खाने बटे हुए हैं, आप दिखाई दे रहा है आप लोगों को एक समतल जगह में यहाँ पे कुछ खाने बटे हुए हैं। तो आप यहाँ बराबर बराबर ये खाने बटे हुए हैं, तो कितने खाने चलेंगे, तो कहाँ पर कैसे पहुँचेंगे आप बताइए। समझ लीजिए यहाँ पर आप खड़े हैं झंडा चौक के पास, तो झंडा चौक से मैं क्या करूँगी, पूर्व की ओर। देखिए सबसे पहले मुझे ई के पास पहुँचना है, तो पूर्व की ओर एक खाना पहले चलूँगी मैं, पूर्व की ओर एक खाना मैंने चला। अब एक खाना चलने के बाद मुझे ई के पास पहुँचना है, तो फिर से एक खाना और, और ये दो खाना और। तो मैं पूर्व की ओर एक खाना चलने के बाद मुझे कहाँ मुड़ना पड़ेगा, उत्तर की ओर। उत्तर की ओर कितना खाना चलना पड़ेगा मुझे, दो खाना। ठीक है, पूर्व की ओर मैंने एक खाना और उत्तर की ओर दो खाना मुड़ करके मैं यहाँ कहाँ पहुँच गई, ई स्थान पर, इस बिंदु ई स्थान पर जो घर है, ईशेष का घर है, मैं वहाँ पहुँच गई। ठीक है, आ रही बात समझ में? तो इस प्रकार से आप और भी दूसरे तरीके से इस ई के पास पहुँच सकते हो। इसी के पास पहुँचने का दूसरा भी तरीका है, आप झंडा चौक से पहले उत्तर की ओर दो खाना चलिए और उसके बाद पूर्व की ओर मुड़कर एक ही खाना मुड़ करके आप ई बिंदु के पास पहुँच जाएंगे। तो एक ये तरीका हो गया, दूसरा ये तरीका हो गया कि उत्तर की ओर दो खाना, फिर पूर्व की ओर मुड़कर आपने एक खाना चल करके इस ई बिंदु पर जो स्थित घर है वहाँ पर आप पहुँच गए। ठीक है, तो इस प्रकार से आप किसी समतल जगह पर आपको कोई अगर बोलेगा कि आप नक्शा बनाइए या उसके घर का पता बताइए या दिखाइए एक कागज़ पर, है ना, एक किसी कागज़ पर बताइए, तो आप इस प्रकार की गतिविधि करेंगे, इस प्रकार से आप नक्शा बनाएंगे। तब क्या हो रहा है यहाँ पर, जैसे कि आप संख्या रेखा जानते हैं, ये मैं मिटा रही हूँ ना, इसकी बात पर मैं फिर से आऊँगी, इसमें मैं फिर से आऊँगी कि यहाँ पर क्या बताया गया है। तो जैसे कि आप संख्या रेखा पढ़ते हैं तो संख्या रेखा में क्या होता है, एक निश्चित बिंदु से, जो झंडा चौक था, एक निश्चित बिंदु से बराबर बराबर दूरी पर बराबर अंतराल पर ये संख्याएँ लिखी होती हैं। समझ लीजिए ये एक है, ये दो है, ये तीन है। तो आप एक निश्चित बिंदु पर, जैसे कि मुझे इस तीन पर पहुंचना है, समझ लीजिए ई, ई एक घर है, तो मैं इस निश्चित बिंदु से, इस झंडा चौक से मैं तीन पर पहुंच करके ई के पास पहुंच जाऊंगी। समझ लीजिए ये ई है, है ना। लेकिन उस चित्र में क्या हो रहा था, मुझे सीधी रेखा में चल करके फिर से कहीं पे मुड़ना पड़ रहा था, फिर से कहीं मुड़ना पड़ रहा था। तो इस संख्या रेखा में या तो मुझे धनात्मक की ओर जाना है तो मैं एक दो तीन चार पाँच छः जिस भी बिंदु के पास मुझे जाने बोला जाएगा तो शून्य से मैं वहां तक मैं जाऊंगी। वैसे ही अगर मुझे नेगेटिव मतलब ऋणात्मक संख्या की ओर जाना है तो मुझे जिस भी बिंदु की ओर मुझे जाने कहा जाएगा, एक ही दिशा में चल करके या उसकी विपरीत दिशा में, एक ही रेखा में चल करके मैं वो सफर क्या करूंगी, तय करूंगी, है ना। शून्य से या तो दाईं ओर या तो बाईं ओर। लेकिन आपने वहां देखा, पहले चित्र में आपने देखा जो आपके किताब में दिया गया है, उसमें आपने क्या किया, थोड़ा आपने दायां भी चला, बायां भी चला, ऊपर की ओर भी चला, आपने नीचे की ओर भी चला, ठीक है। तो ये इस प्रकार के चलने को हम कहेंगे द्विविमीय चलाव। हमारा जो चलना हो रहा है वो क्या हो रहा है, द्विविमीय तल पर चलना हो रहा है। कैसे, अब ये मैडम क्या बता रही है, है ना। तो मैं आरेख पर यहीं से आ रही हूँ, तो आरेख ग्राफ यही है कि आरेख और ग्राफ को हम एक द्विविमीय तल पर दर्शाते हैं। जो भी सूचनाएं हम दर्शाते हैं वो किस पर दर्शाते हैं, एक द्विविमीय तल, है ना, जहां पर हम कोई भी सूचना, कोई भी जगह, कोई भी संकेत, है ना, एक सांकेतिक आरेख के द्वारा हम एक संकेत के रूप में हम व्यक्त करते हैं किसी भी सूचनाओं को, ठीक है। तो ये जो कागज है या कोई भी समतल जगह है, इसे हम द्विविमीय तल कहते हैं, जहां से हम दाएं भी जा सकते हैं एक निश्चित बिंदु से, बाएं भी जा सकते हैं, ऊपर की ओर भी जा सकते हैं, नीचे की ओर भी जा सकते हैं। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक धन का चिन्ह बना हुआ दिखाई दे रहा है। धन का चिन्ह बना हुआ दिखाई दे रहा है मतलब एक आड़ी रेखा दिखाई दे रही है और एक खड़ी रेखा दिखाई दे रही है, ठीक है। तो इस आरेख में हम क्या करते हैं, आपने ग्राफ पेपर देखा भी होगा, तो आरेख के द्वारा हम क्या करते हैं, जब भी हम आरेख या ग्राफ की बात करते हैं तो हमें दो रेखाओं की जरूरत पड़ती है, एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर। ऊर्ध्वाधर मतलब खड़ी लाइन और एक क्षैतिज का मतलब है आड़ी लाइन। अब ये आड़ी लाइन ऐसी ही लाइन नहीं है, ये है संख्या रेखा। एक क्षैतिज संख्या रेखा और एक ऊर्ध्वाधर संख्या रेखा। ठीक है, जिस ये दोनों जो रेखाएँ हैं जिस बिंदु पर कट रही हैं, इस बिंदु को हम कहते हैं मूल बिंदु। ठीक है, इस बिंदु को हम क्या कहते हैं? मूल बिंदु। हम जो क्षैतिज संख्या रेखा है या इस क्षैतिज संख्या रेखा मतलब इसे हम अक्ष कहेंगे। ठीक है, ये क्षैतिज एक आड़ी लाइन के रूप में जो हमें दिखाई दे रहा है, आड़ी रेखा हमें दिखाई दे रही है, इसे हम क्षैतिज रेखा या एक्स अक्ष कहेंगे। और ये जो आड़ी रेखा या सॉरी या ये जो खड़ी रेखा या ऊर्ध्वाधर संख्या रेखा जो हमें दिखाई दे रही है, इसे हम ऊर्ध्वाधर अक्ष या वाई अक्ष कहेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से जो आरेख होता है उसको हमें बनाने के लिए दो रेखाओं की जरूरत पड़ती है, एक आड़ी और एक खड़ी। ठीक है, ये जो आड़ी रेखा है जिसे हम क्षैतिज अक्ष या एक्स अक्ष के रूप में दिखाते हैं, और जो ऊर्ध्वाधर मतलब खड़ी रेखा है उसे हम वाई अक्ष या वाई अक्ष के रूप में दिखाते हैं। यहाँ तक बातें समझ में आई बेटा सही बच्चों को कि आरेख बनाने के लिए द्विविमीय तल की आवश्यकता होती है। इस द्विविमीय तल को ही हम कार्तीय तल कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्यों कहते हैं भाई इसे कार्तीय तल? हम्म कार्तीय तल इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक प्रकार एक वैज्ञानिक जिनका नाम था, क्या था उनका नाम? इसे कार्तीय तल क्यों कहते हैं? क्योंकि इनका नाम था रेने डी कार्ते, है ना। तो इसके नाम पर, उन वैज्ञानिक के नाम पर जिन्होंने आरेख को परिभाषित किया, आरेख की संकल्पना की, उनके नाम पर उन्होंने द्विविमीय तल पर इस आरेख को दर्शाने का तरीका बताया। इसलिए इस द्विविमीय तल को, इस कागज के टुकड़े को, इस समतल को, इस ब्लैक बोर्ड को उन्होंने क्या कहा? कार्तीय तल कहा। ठीक है, तो आरेख जब भी हम बात करेंगे तो किस तल पर बनाया जाता है, किस जगह पर, किस स्थान पर, तो वो है द्विविमीय तल जिसका नाम है कार्तीय तल। ठीक है, या इसे हम इसे हम निर्देशांक तल भी कहेंगे। ठीक है, इसे हम क्या क्या कहेंगे? द्विविमीय तल, कार्तीय तल, निर्देशांक तल, या इसे ही हम कागज का टुकड़ा भी कहेंगे, या इसे ही हम ब्लैक बोर्ड, क्योंकि ब्लैक बोर्ड भी क्या है, एक समतल है, व्हाइट बोर्ड भी समतल है, ग्रीन बोर्ड भी समतल है। ठीक है, तो ये सभी क्या है, जहां से हम आगे बढ़ सकते हैं, पीछे भी हट सकते हैं, ऊपर भी जा सकते हैं, नीचे भी जा सकते हैं। ठीक है, लंबाई भी हो सकती है इसकी, चौड़ाई भी हो सकती है, लेकिन इसकी कोई ऊंचाई नहीं है क्योंकि ये उभरा हुआ नहीं है। हम सिंपल पेपर पे जो हम ड्रॉ करते हैं कोई भी चीज़, तो वो एक समतल पेपर में, समतल कागज़ में ही करते हैं, इसलिए ये जो तल है वो क्या कहलाएगा, द्विविमीय तल, कार्तीय तल, निर्देशांक तल या, ठीक है। तो ये हो गई इस तल की बात। अब इस तल के बाद बारी आती है, आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि जब यहाँ पे मैंने आड़ी रेखा और खड़ी रेखा खींचा तो इस ग्राफ पेपर के, ग्राफ पेपर का मतलब इस कागज के कितने हिस्से हो गए, जरा बताइए तो देख करके, इस कागज के कितने हिस्से हो गए? बिल्कुल सही, चार हिस्से। कितने हिस्से हो गए? चार हिस्से। ठीक है, अब इस चार हिस्से को मैं पूरा बताने के पहले मैं ये बता दूं कि ये जो एक्स अक्ष है और वाई अक्ष है यहाँ पर किस प्रकार से, ठीक है। तो ये है मूल बिंदु जो संख्या रेखा में हमारा शून्य को दर्शाता है, यहाँ से बराबर बराबर भागों में बटा होता है, बराबर अंतराल में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। उसी प्रकार से यहाँ भी ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, ऋण पाँच और भी आगे आप बढ़ सकते हैं। ठीक है, ये तीर का निशान यही बताता है कि आप इसके आगे जितना आप आगे बढ़ना चाहें बढ़ सकते हैं। उसी प्रकार से यदि मैं इसे उल्टूं, उलटना भी नहीं है, जैसे कि आप तालाब जानते हैं, तालाब ये एक होती है गहराई और एक ये जो तालाब का ऊपरी हिस्सा है जो कि मूल बिंदु है, और ये होता है तालाब के ऊपर, तालाब से ऊपर की ओर कोई अगर वृक्ष खड़ा है तो मैं उसकी ऊंचाई कैसे बताऊंगी कि वो तालाब से इतना ऊंचा है, है ना। और मुझे गहराई बतानी हो कि मैं कितने अंदर जाकर के गहराई तक मैं जा सकता हूँ या मछलियाँ कितने अंदर तक के जाके तैरती हैं, तो ये मैं गहराई को बताती हूँ, है ना। तो ये जो गहराई है ये क्या कहलाएगा, ऋणात्मक हिस्सा। संख्या रेखा को मैं खड़ा, अगर मैंने अगर संख्या रेखा खड़ा खींच दिया, आड़ा खींचा तो मैं जान गई कि हाँ इधर दाईं ओर क्या आएगा, धनात्मक संख्या आएंगी और बाईं ओर ऋणात्मक संख्या आएंगी। लेकिन अगर मैंने संख्या रेखा को खड़ा कर दिया तब मुझे संख्या रेखा को कैसे बताना है कि कहाँ पर धनात्मक संख्या आएगी, कहाँ ऋणात्मक संख्या आएगी। तो इसके लिए ये है आपका ये तालाब का ऊपर का हिस्सा शून्य, ठीक है? और जैसे जैसे आप ऊंचाई की ओर जाते हैं, आपकी धनात्मक संख्याएँ दो, तीन, चार, ठीक है? और जैसे जैसे नीचे की ओर आते हैं तो वो हो गया ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, ठीक है? तो इस प्रकार से आप यहाँ पर एक, दो बराबर अंतराल में, यहाँ पर हमेशा ये याद रखना है कि ये जो एक, दो, तीन, चार हर जो हिस्सा है वो बराबर अंतराल में होना चाहिए, चाहे ऊपर की ओर हो चाहे नीचे की ओर हो, दाएँ दाईं ओर हो या बाईं ओर हो। एक, दो, तीन, चार, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, ठीक है। तो ये हमारा ये बन गया ग्राफ में आड़ी रेखा, खड़ी रेखा, जिसे हम आड़ी रेखा को एक्स अक्ष के नाम से जानते हैं और खड़ी रेखा को हम वाई अक्ष के नाम से जानते हैं। ये अगर ये एक्स है तो ऋणात्मक ओर को हम एक्स डैश भी कहते हैं इस पूरी रेखा को बताने के लिए, जो क्षैतिज रेखा है एक्स डैश एक्स या एक्स एक्स डैश, ठीक है, ये आप कह सकते हैं। और इस वाई अक्ष को हम कह सकते हैं वाई वाई डैश या वाई डैश वाई, ठीक है। तो ये आप इस प्रकार से इन रेखाओं को आप नामकरण कर सकते हैं, ठीक है। अब चूंकि मैंने बताया कि चार हिस्से, आप जब इस दोनों रेखाओं को खींचे तो इसके चार हिस्से हो गए, एक दो तीन चार, आप कहीं से भी गिनेंगे एक दो तीन चार, लेकिन इसको गिनने की सही विधि क्या है ये मैं बताती हूँ। ये जो चार हिस्से हो गए, पहले इसे क्या कहा जाता है इस ग्राफ, इस आरेख और इस गणितीय भाषा के, इस गणितीय भाषा में इस ग्राफ के जब हमने चार टुकड़े किए, ये एक दो तीन चार, तो इसे हम क्या कहते हैं, चार में से एक। इसे हम कहते हैं चार में से एक चतुर्थांश, चार में से एक हिस्सा चतुर्थांश। तो चतुर्थांश, ये भी चतुर्थांश कहलाएगा, ये भी चतुर्थांश कहलाएगा, क्योंकि जब ये एक समतल पेपर था, जब हमने कोई भी लाइन नहीं खींचा था, तब ये तो एक टुकड़ा था। अब मैंने इसमें आड़ी और खड़ी रेखा कर दिया तो इसके चार टुकड़े हो गए, तो ये हो गया, ये भी चतुर्थांश कहलाएगा, ये वाला हिस्सा भी है ना, ये हिस्सा भी, ये हिस्सा भी, ये जो हिस्सा दिख रहा है ये भी चतुर्थांश कहलाएगा और ये भी चतुर्थांश कहलाएगा, ठीक है। जैसे आप भिन्न में पढ़ते हैं ना, चार में से एक, ठीक है, भिन्न में आपने एक के कितने टुकड़े किए, तो बिल्कुल वैसे ही हमने यहाँ पर क्या किया, इस कागज़ में चार टुकड़े हो गए हैं, आड़ी और खड़ी रेखा जब हमने खींचा चार टुकड़े हुए, इस चार टुकड़ों में से हर एक हिस्सा क्या कहलाएगा, चतुर्थांश कहलाएगा। अब चतुर्थांश जब भी हम गिनते हैं तो यहाँ पर देखिए कि जहाँ जहाँ पर धन धन वाली संख्या पहले हमारे पास ये संख्या रेखा दिखाई दे रही है, यहाँ पर भी धन वाली संख्या है और यहाँ भी धन वाली संख्या आपको दिखाई दे रही है। तो जहाँ पर हमें धनात्मक संख्याएं, धनात्मक संख्या, संख्याएं दिखाई दे रही हैं तो ये धन धन वाला जो हिस्सा दिखाई दे रहा है ये प्रथम चतुर्थांश कहलाएगा। हमेशा याद रखना, जब भी हम गिनती करते हैं तो उस धन धन वाले हिस्से से गिनती करते हैं। यहाँ पर दोनों ही एक्स अक्ष में भी जो संख्या है वो पूरी धनात्मक, यहाँ पर वाई में पूरी धनात्मक संख्याएं हमें दिखाई दे रही हैं। तो ये हो गया प्रथम चतुर्थांश। उसके बाद वाला जो हिस्सा है वो आप सीधा सीधा गिनते चलिए, ये द्वितीय चतुर्थांश कहलाएगा। उसके बाद वाला जो आप यहाँ से इधर आए, अब इधर आए, ठीक है, तो ये हो गया तृतीय चतुर्थांश और ये कहलाएगा चतुर्थ चतुर्थांश, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने नामकरण भी कर दिया। फिर से मैं बता देती हूँ इसे अच्छे से क्लियर करके। तो हम गिनना कहाँ से शुरू करेंगे, चतुर्थांश को हम कब गिनते हैं, कैसे गिनते हैं, तो जहां पर धनात्मक संख्याएं एक्स अक्ष और वाई अक्ष की धनात्मक संख्याएं हमें दिखाई दें, धन धन वाला हिस्सा, तो वो कहलाता है प्रथम, जिसे हम फर्स्ट, ठीक है, ये चतुर्थांश हम कहेंगे। वैसे ही ये सेकंड हो गया, ये हो गया थर्ड, ये हो गया फोर्थ। तो यहाँ तक आपको बातें समझ में आई? समझ में आई <clears throat> कि आरेख क्या है? एक द्विविमीय सतह पर हम अपनी सूचनाओं को प्रदर्शित करते हैं सांकेतिक रूप से, तो ये हो गया आरेख, ठीक है। अब जब आरेख के लिए हमें दो रेखाओं की आवश्यकता पड़ती है, एक्स अक्ष, वाई अक्ष, ठीक है, एक्स अक्ष और वाई अक्ष। अब इस एक्स, एक्स अक्ष और वाई, वाई अक्ष के रूप में हमने जब इस आरेख, इस ग्राफ को जब हमने बांटा तो इसके चार टुकड़े हुए, जिसे हम चतुर्थांश के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया फर्स्ट चतुर्थांश, ये हो गया सेकंड, ये हो गया थर्ड, ये है फोर्थ, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसके हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो संख्या रेखा पर आपने किसी बिंदु को दिखाया, दिखा दिया कि हाँ मैडम यहाँ पे तो एक है, यहाँ पे तो दो है, यहाँ पे तो तीन है, ये तो शून्य है, इधर जाएंगे तो ये ऋण एक होगा। लेकिन इस संख्या रेखा से अलग हटकर यदि कोई बिंदु है तब मैं उसकी स्थिति को कैसे दिखाऊंगी? अगर संख्या रेखा से हट कर के ये बिंदु है तब मुझे उस, अब मैं उसकी स्थिति को कैसे दिखाऊं? तब हमें ग्राफ पेपर की आवश्यकता पड़ती है, तब हमें आरेख बनाने की आवश्यकता पड़ती है किसी बिंदु को, किसी बिंदु को की स्थिति को दिखाने के लिए, है ना। किसी संख्या रेखा पर तो ये नहीं है, अब ये बिंदु संख्या रेखा पर तो नहीं है, अब मैं इसकी स्थिति कैसे दिखाऊं? तो इसके लिए मुझे ग्राफ की आवश्यकता पड़ती है। जैसे कि मैं यहाँ पर एक, मेरे पास एक टीएलएम है जिसके माध्यम से हम इस चीज़ को समझते हैं। ये है, जब भी आप ग्राफ पेपर को देखेंगे आपके पास प्रैक्टिकल कॉपी वगैरह में, है ना, जब भी आप देखेंगे तो वो हल्का ग्रीन कलर का होता है ये ग्राफ पेपर। मैं ला तो नहीं पाई, मुझे लाना चाहिए था, है ना? तो और जब भी आप देखेंगे, आपके किताब में भी होगा, आप उन चित्रों को देख भी पा रहे होंगे, ठीक है? तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पहले मैं ये बांट देती हूँ, आपका वाई अक्ष और एक्स अक्ष दोनों को हम बना देते हैं। ये मैंने बना दिया और इसे मैं थोड़ा आगे भी निकाल देती हूँ, है ना? ये हो गया आपका एक्स अक्ष, ठीक है? और ये ऊपर की ओर हो गया आपका वाई अक्ष। ये जो मूल बिंदु है ये कहलाता है, ये जो कटान बिंदु है ये कहलाता है मूल बिंदु, जिसे हम इंग्लिश में ओरिजिन कहते हैं, ठीक है? जैसे जहाँ से हम शुरू करते हैं, ना थोड़ा पहले ना थोड़ा बाद, तो जहाँ से हमने शुरू किया वो कहलाएगा मूल बिंदु, है ना? जहाँ से हम शुरुआत करते हैं, तो ये है मूल बिंदु, ये है एक्स अक्ष। बराबर बराबर हिस्सों में मैंने यहाँ पर बांटा हुआ है, देखिए हर एक हिस्सा <coughs> बराबर बराबर बटा हुआ है, बराबर बराबर भाग में बटा हुआ है। तो ये हो गया एक, दिखाई दे रहा है सभी को क्लियर? चार पाँच, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। वैसे ही नीचे की ओर ये धनात्मक है, अब इधर की ओर क्या होगा? ऋणात्मक, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, ऋण पाँच। वैसे ही ऋणात्मक ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, ऋण पाँच, है ना। अब ये हो गया एक्स अक्ष, ये हो गया वाई अक्ष। मैंने कहा कि अगर यहाँ पर कोई बिंदु है, इन रेखाओं से, ये एक्स अक्ष और ये वाई अक्ष दोनों ही रेखाओं से परे होकर के कोई बिंदु इस पृष्ठ पर है, इस समतल पर है, इस द्विविमीय तल पर है, इस कार्तीय तल पर है, इस कागज के टुकड़े पर है, तो मैं उस बिंदु की स्थिति को कैसे बताऊं? तब उस बिंदु की स्थिति के को बताने के लिए हमें जरूरत पड़ती है निर्देशांक। अब ये निर्देशांक क्या होता है? इस बिंदु को की स्थिति को बताने के लिए हमें संख्या की जरूरत होती है, ठीक है। वही क्या कहलाता है? निर्देशांक कहलाता है। वो भी कैसी संख्या? इस एक्स अक्ष, इस एक्स अक्ष और इस वाई अक्ष, ये दोनों हमारे पास आड़ी रेखा और खड़ी रेखा, दोनों रेखा के साथ, है ना, इन दोनों रेखाओं के साथ, इन दोनों रेखाओं के साथ इसकी इस बिंदु की दूरी कितनी है, उस दूरी को बताते हुए हमें उस संख्या की ज़रूरत पड़ती है जो कहलाते जो कहलाती है निर्देशांक। क्या कहलाएगी वो? निर्देशांक कहलाएगी, ठीक है। इस निर्देश अक्ष के समकक्ष जो संख्या जो उस बिंदु की दूरी को बताएगा, है ना, तो उस संख्या की आवश्यकता हमें यहाँ पर पड़ेगी जिसे हम कहेंगे निर्देशांक, ठीक है। अब देखिए, अब ये बिंदु ना तो इस रेखा पर है, ना वाई रेखा पर है, ना इस एक्स रेखा पर है, ठीक है, ना इस आड़ी, ना इस खड़ी, ना इस एक्स अक्ष पर है, ना इस वाई अक्ष पर है, लेकिन ये है इस समतल पर ही। तो आप देखिए एक्स अक्ष ये है, एस एक्स अक्ष से इसकी दूरी कितनी है, एक दो तीन, ठीक है। इस एक्स अक्ष से इसकी दूरी एक, शून्य से एक, फिर ये दो और ये तीन, तो इसकी दूरी कितनी हो गई, तीन। तो हम जब भी निर्देशांक किसी भी बिंदु की स्थिति को बताते हैं तो जब हम बताते हैं तो हमें दो बिंदुओं की आवश्यकता पड़ती है, यहाँ पे दो संख्याओं की आवश्यकता पड़ती है, एक एक्स अक्ष के समकक्ष इसकी दूरी और दूसरा वाई अक्ष के समकक्ष इसकी दूरी। तो इस प्रकार से हम इसे लिखते कैसे हैं, एक्स कॉमा वाई, कोष्टक में एक्स कॉमा वाई। तो ये एक्स का मतलब है एक्स अक्ष से इस बिंदु की दूरी कितनी है, देखते हैं, एक दो तीन, ठीक है। तो एक्स अक्ष से इसकी दूरी कितनी है, तीन। तो हम यहाँ पे एक्स की जगह में तीन लिख सकते हैं। आप यहाँ से भी देखेंगे तो इसकी दूरी तीन है, यहाँ से भी एक दो तीन ही है। इस एक्स अक्ष के साथ में इस बिंदु की दूरी आप कहीं पर भी देखिए, यहाँ से देखिए, चाहे मूल बिंदु से देखिए, चाहे एक से देखिए, दो से, तीन से, चार से, कहीं से भी देखेंगे इसकी दूरी कितनी है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है। उसी प्रकार से वाई अक्ष से इसकी दूरी कितनी है, जरा देखिए तो सही, वाई अक्ष से तो ये हो गया एक दो तीन, कैसे, एक दो तीन, इसकी दूरी कितनी है, कितनी है, तो ये तीन, ठीक है, तो हाँ तीन। अब इसे दिखाना कैसे है, ये तो मैंने यहाँ से इसे किया, ठीक है। तो y अक्ष, चूंकि ये बिंदु यहाँ पर है तो मुझे पहले आप इसे सीधी, आप स्केल की सहायता से, आपको सबसे अच्छा पहचानने का तरीका ये है कि आप स्केल की सहायता से इस बिंदु को पहले x से मिला दीजिए और इसे y से मिला दीजिए, तब आप आसानी से इस बिंदु की स्थिति का, इस बिंदु के निर्देशांक को आप आसानी से बता सकोगे। कैसे बता सकेंगे कि y अक्ष एक्स अक्ष के समकक्ष भी इसकी दूरी तीन है और वाई अक्ष के साथ भी इसकी दूरी कितनी है? तीन। इस प्रकार से ये जो बिंदु है जिसे मैं P नाम दे देती हूँ, इस P का जो निर्देशांक कहलाएगा, इस बिंदु P का जो निर्देशांक कहलाएगा वो क्या कहलाएगा? तीन कॉमा तीन। तीन कॉमा तीन का मतलब है ये जो है एक्स अक्ष के समकक्ष इसका एक्स अक्ष के साथ इसकी दूरी है और ये वाई अक्ष के साथ इसकी दूरी है। ठीक है, तो इस प्रकार से हम समतल पर किसी भी बिंदु की स्थिति को बता सकते हैं। जैसे कि अब समझ लीजिए यहीं पर ले लेते हैं, एक और बिंदु ले लेते हैं। चलो अभी मैं और किसी चतुर्थांश में नहीं जा रही हूँ, ये प्रथम चतुर्थांश हमेशा याद रखना, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। अभी मैं पूछने वाली हूँ, है ना। अभी मैं निर्देशांक को इसलिए पहले बता रही हूँ, इस निर्देशांक को देख करके हम किसी भी बिंदु के चतुर्थांश के बारे में आसानी से बता सकते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले इस चतुर्थांश को क्लियर कर लेते हैं कि किसी बिंदु इस निर्देशांक को पूरा कर लेते हैं कि किसी भी बिंदु का निर्देशांक हम किस प्रकार से ज्ञात करें। अब देखिए इसी चतुर्थांश में ही एक और बिंदु है, इसे भी पता लगाने के लिए पहले हम इसे एक्स अक्ष से मिला देते हैं और इसे वाई अक्ष अक्ष से मिला देते हैं। ठीक है, अब ये बिंदु मिल गया एक्स अक्ष से और वाई अक्ष से, तो एक्स अक्ष से इसकी दूरी कितनी है जरा देखिए तो सही, एक दो तीन चार। कितनी है इसकी दूरी? एक दो तीन चार। हर जगह पे इसकी दूरी कितनी है? चार है। ठीक है, तो ये बिंदु ई का जो पहला ये होगा चार एक्स के साथ में इसकी दूरी, और वाई के साथ में इसकी दूरी कितनी है जरा देखिए तो सही, एक, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, बराबर बराबर भागों में ये बटा हुआ है, तो इसकी दूरी है पाँच। ठीक है, तो इस बिंदु ई का जो निर्देशांक है वो है चार पाँच। चार पाँच का मतलब है एक्स अक्ष के साथ इसकी दूरी चार है और वाई अक्ष के साथ में इसकी दूरी कितनी है? पाँच है। ठीक है, तो ये हो गया। इसके अलावा भी और भी दूसरा भी ले सकते हैं, जैसे कि ये यहाँ पर एक बिंदु चलिए क्यू है, अब इसका निर्देशांक बताइए, इसकी स्थिति बताइए, तो हम कैसे बताएंगे? बिल्कुल वैसे ही पहले इसे अक्ष के साथ में मिला दीजिए, तो हम देखेंगे कि एक्स अक्ष के साथ में इसकी दूरी कितनी है, कितनी है दूरी? एक दो तीन चार, कितनी है इसकी दूरी? देखिए जरा कितनी है इसकी दूरी,
चार।
चार। एक, दो, तीन, चार। यहाँ से भी चार, यहाँ से भी चार और यहाँ से भी चार, मतलब हर बिंदु से इसकी दूरी कितनी है? चार। तो ये हो गया चार, एक्स के साथ में इसकी दूरी चार। हमेशा हम पहले एक्स को लिखते हैं फिर वाई को लिखते हैं। तो ये क्या चार दिखाई दे रहा है कि कुछ और दिखाई दे रहा है? जरा बताइए तो सही। ये चार दिखाई दे रहा है कि कुछ और दिखाई दे रहा है? जल्दी से बताओ, क्योंकि आपको संख्या रेखा में लिखे हुए अंकों को ध्यान में रखने की जरूरत है कि वो ऋणात्मक है कि वो धनात्मक है। तो एक्स अक्ष के साथ में इसकी दूरी कितनी है? जल्दी बताओ, चार है कि कुछ और है? जल्दी बताओ।
चार है।
हाँ चार है, तो ये कैसा चार है? आपको क्या दिखाई दे रहा है? कुछ अंतर दिखाई दे रहा है? इधर भी चार लिखा है तो क्या इधर भी चार लिखा ही होगा? आप संख्या रेखा पढ़ रहे हो, एक तरफ धनात्मक संख्याएं होती हैं, एक तरफ ऋणात्मक संख्याएं होती हैं। तो इस Q बिंदु की इस x अक्ष के साथ में जो दूरी है वो क्या है? ऋण चार है। हमको इन्हीं चिन्हों का ध्यान में, इन्हीं चिन्हों को ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो ये हो गया ऋण चार। अब देखिए y के साथ में इसकी दूरी कितनी है? तो y की तरफ जाने के लिए हमें खड़ा जाना पड़ता है, है ना। अब खड़ा जाना पड़ेगा तो हमें एक खाना और ये दो खाना, कितना खाना हम गए यहाँ पर? दो खाना, मतलब इसकी दूरी कितनी है यहाँ पर? दो, ठीक है। क्यों दो? क्योंकि ये दो जो है धनात्मक है, धनात्मक के लिए हम किसी प्रकार के चिन्ह का प्रयोग नहीं करते हैं, लेकिन ऋणात्मक संख्या के लिए हमें प्रयोग करना पड़ता है। तो ये हो गया। उसी प्रकार से एक और ले लेते हैं, चलिए भाई ये एक और बिंदु है, चलो इसको ले लेते हैं। तो इसे पहले हम वैसे ही मिला लेते हैं अक्ष के साथ में, ये मिला लीजिए अक्ष के साथ में। अब इस बिंदु N की स्थिति को बताइए, जल्दी से बताइए। X और Y, पहले हमेशा X के साथ ही इसकी दूरी लेते हैं फिर Y के साथ में। जल्दी बताइए X के साथ में इसकी दूरी कितनी है N की? एक दो, कितनी है दूरी? एक दो, मतलब वेरी गुड, बहुत अच्छा, ऋण दो।
तीन दो। तीन दो।
और Y के साथ में इसकी दूरी कितनी है? जल्दी बताइए, Y के साथ में इसकी दूरी कितनी है? ये देखिए जल्दी बताइए कितनी है इसकी दूरी?
मैम
हाँ ये, हाँ ये क्या लिखा हुआ है उसको, ये अच्छा नहीं दिख रहा है, ये लीजिए अब दिखाई दे रहा होगा। बताइए क्या लिखा है ये, क्या लिखा, क्या, क्या लिखा हुआ है दिखाई, बताइए जल्दी से। ऋण तीन, ठीक है, हाँ ऋण तीन, ये शून्य है, इस शून्य के बाद में ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ठीक है।
मैम वो तीन तीन।
तो इस प्रकार से समतल में संख्या रेखा के अलावा समतल में कहीं पर भी अगर कोई बिंदु हो तो ग्राफ पेपर पे आरेख के द्वारा, आरेख के माध्यम से हम उस बिंदु की स्थिति को आसानी से बता सकते हैं। इस बिंदु की स्थिति को हम संख्या के द्वारा बताते हैं, जिसे हम निर्देशांक कहते हैं। और इसी निर्देशांक के माध्यम से हमें ये पता चलता है कि कोई बिंदु किस चतुर्थांश में है। अब आप क्या बता सकते हो? चलिए मैं इसे मिटा रही हूँ ना, अब मैं इसे मिटा रही हूँ, आपको समझ में आया निर्देशांक क्या है? निर्देशांक किसे कहते हैं? कोई बिंदु है, उसकी स्थिति को बताने के लिए कि वो y अक्ष से कितनी दूरी पर है, कि वो x अक्ष से कितनी दूरी पर है, तो यह बताने के लिए हमें संख्या की आवश्यकता पड़ती है, तो वही क्या कहलाता है? निर्देशांक कहलाता है। अब बताइए, अब मैं यहाँ कुछ नहीं लिख रही हूँ, केवल आप लोगों को देखना है। ये देखिए, इधर धनात्मक संख्याएं हैं, इधर ऋणात्मक संख्याएं हैं, इधर ऋणात्मक संख्या है। हाँ रुको ना, अभी मैं बता रही हूँ, पूछ रही हूँ, अभी मैं आपसे पूछने वाली हूँ। और इधर धनात्मक, ठीक है। ये प्रथम चतुर्थांश धन धन, इधर ऋण धन है। हमेशा एक्स वाई के रूप में ही निर्देशांक को बताया जाता है, ठीक है, ये याद रखना। तो अगर ऋण तीन और दो है, मतलब एक्स अक्ष के साथ इसकी दूरी ऋण तीन है और वाई अक्ष के साथ में इसकी दूरी दो है, तो एक ऋण है और एक धन है। तो ये जो निर्देशांक है ये किस चतुर्थांश में ये आएगा? आपको बताना है कि ये जो बिंदु की स्थिति है हम इसे कौन से चतुर्थांश में बताएंगे, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे। जल्दी से बताइए। यहाँ पर लिखा हुआ है ऋण तीन और दो, तो आपको पहला चतुर्थांश, दूसरा चतुर्थांश, तीसरा चतुर्थांश और चौथा चतुर्थांश। चतुर्थांशों के बारे में पता है। चतुर्थांश का पता हम कैसे लगाते हैं कि यहाँ पे धन और धन वाली संख्या मिल रही है, तो धन वाली संख्या से हम स्टार्ट करते हैं। तो धन धन यहाँ पर चतुर्थांश है। तो जल्दी से बताइए यहाँ पर कौन सा, ये जो संख्या है, ये जो बिंदु की स्थिति है, ये किस चतुर्थांश में आपको दिखाई दे रही है? जल्दी से बताइए। X यहाँ पर, ये y यहाँ पर, x ऋणात्मक है और y यहाँ पे धनात्मक है। तो x ऋणात्मक कहाँ पर होगा? ये देखिए, जब यहाँ पर हम संख्या लेंगे तो यहाँ पर देखिए ऋण तीन, ऋण तीन कहाँ पर लें? X की स्थिति ऋण तीन, ये है ऋण तीन, ये देखिए, ठीक है। और वैसे ही ये y की स्थिति क्या है यहाँ पर? दो। ये तो इस ऋण तीन से ये दो हमने मिलाया, तब यहाँ पर एक बिंदु हमें मिला P, जिसकी स्थिति ऋण तीन और ये दो। तो ये किस चतुर्थांश में बन रहा है? जरा देखो तो सही। आप बता सक रहे हो कि ये कौन से चतुर्थांश में बन रहा है? मैंने बताया था धन धन पहला चतुर्थांश, उसके बाद फिर सेकंड, उसके बाद थर्ड, यहाँ पे देखने की जरूरत नहीं है, उसके बाद फोर्थ। तो ये कौन से चतुर्थांश में है ये बिंदु की स्थिति? ये जो पी बिंदु की स्थिति है ये किस चतुर्थांश में है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। द्वितीय चतुर्थांश में है। इसी प्रकार से आपको और भी बिंदु की स्थिति को देख करके बताना है, जैसे कि चार और पांच, तो ये दोनों ही धनात्मक हैं। धनात्मक का मतलब दोनों के दोनों वाई अक्ष के साथ में और ये एक्स एक्स अक्ष के साथ में इसकी जो दूरी है वो दोनों ही धनात्मक है, है ना। तो ये देखिए यहाँ से ये चार और वहां से पांच, तो चार और ये मतलब हर के साथ में यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार, ये इसकी दूरी। वैसे ही इसकी भी दूरी हर जगह पे क्या है, पाँच, यहाँ से ही पाँच, यहाँ से ही पाँच, यहाँ से भी पाँच। तो जहाँ पर ये ओवरलैप हो रहा है, यहाँ पे दोनों एक बिंदु दूसरे बिंदु को टच कर रहा है, वहीं पर ये बिंदु आ जाएगा, ठीक है ना। आ रही बात समझ में? तो ये हो गया क्यू बिंदु, जहां पर एक्स अक्ष के साथ में इसकी दूरी चार है और ये पांच है। तो ये किस चतुर्थांश में दिखाई दे रहा है आपको? प्रथम चतुर्थांश। वेरी गुड, बहुत अच्छा बेटा, ये प्रथम चतुर्थांश में दिखाई दे रहा है, है ना। तो हम किसी भी बिंदु के निर्देशांक को देख करके बता सकते हैं कि वह बिंदु इस कागज के टुकड़े पर किस चतुर्थांश में दिखाई देगी। चतुर्थांश का मतलब यही होगा कि आपने आड़ी और खड़ी रेखा खींची, है ना, आड़ी और खड़ी रेखा खींची और जब वो चार भाग में बढ़ गया तो हर एक हिस्सा चतुर्थांश कहलाएगा। चतुर्थांश का मतलब है चार में से एक, ठीक है। तो ये हो गया चतुर्थांश और बिंदु की स्थिति को बता पाना। अब देखिए आगे कि हम कोई भी, आपको अगर बोला बोला जाए कि चलिए ग्राफ बनाइए किसके किसके बीच में, कि आपको आ, किसी भी संख्या और उसके गुणज के रूप, गुणज के बीच में आपको ग्राफ बनाना है, ठीक है। कोई भी संख्या आपके पास दी गई है और ग्राफ बनाना है, तब आप कैसे बनाएंगे? मान लीजिए संख्या को आपने माना, अब हमें ग्राफ बनाना है, कैसे बनाएंगे? मान लीजिए संख्या और उसका गुणज, हम संख्या को मान लेते हैं x, ठीक है, और गुणज को मान लेते हैं y। संख्या को मान लेते हैं x और गुणज को मान लेते हैं y। तब इन x और y से जो हमारा एक्स और वाई को मिलाकर के जो हमारा निर्देशांक बनेगा उस, उसके ऊपर हमें ध्यान केंद्रित करना है, ठीक है। मान लीजिए अगर मैं लेती हूँ हम्म, गुणज। अब गुणज की बात करेंगे तो जैसे तीन है, तीन का गुणज कहलाएगा छः नौ ऐसे, तो हम उसमें क्या करते जा रहे हैं, दो का, जैसे कि तीन का गुणज मुझे चाहिए तो उसमें अगर मैंने यहाँ पे चलो दो लिखा है ना, अब मुझे इस वाई, वाई को मानना है गुणज, तो y बराबर हम क्या मानेंगे, दो एक्स, क्योंकि हम दो में इस दो का जब गुणा करेंगे तब हमको चार मिलेगा। वैसे ही अगर तीन मानेंगे तो इस दो में इस तीन का गुणा करेंगे तो दो तिया छः। तो इस प्रकार से आपको एक संख्या और उसके गुणज के बीच में क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है। तो कैसे बनाएंगे, तो ये x हमने माना कोई संख्या और उसका गुणज बताने के लिए आप गुणज के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये तो मैंने दूनी दूनी किसी भी संख्या के जब का पहाड़ा जब हम दो बार पढ़ते हैं तब कितनी संख्या आती है, तो दो का पहाड़ा मैंने दो बार पढ़ा तो चार आया, तीन का पहाड़ा मैंने दो बार पढ़ा तो छः आया। वैसे ही चार का पहाड़ा आप दो बार पढ़ोगे तो यहाँ पे दो गुणा चार मतलब आठ आएगा, है ना। तब आपका जो निर्देशांक क्या बन रहा है, दो चार, ठीक है। एक्स और वाई को लेना है, ये तो पहला बन गया। दूसरा वाला क्या बन रहा है, तीन और छः, ये हो गया। तीसरा वाला क्या बन रहा है जल्दी बताओ, चार और आठ, क्योंकि यहाँ पे मैंने क्या लिया है, केवल दो ही बार पहाड़ा पढ़ा। आप इसके अलावा ये भी ले सकते हो कि तीन बार भी पढ़ सकते हो पहाड़ा, चार बार भी पढ़ सकते हो, ये आपके ऊपर है। लेकिन अभी फिलहाल क्या बताया गया है, संख्या और गुणज। तो आप गुणज अपने हिसाब से ले सकते हैं, चाहे आप दो बार गुणा करिए, तीन बार गुणा करें, चार बार गुणा करें। तो हम लेते हैं यहाँ पर संख्या रेखा। इसी प्रकार से आपको अभ्यास करना है, है ना। मैं कुछ उदाहरण बता रही हूँ, उस इसी प्रकार से आपको क्या करना है, अभ्यास करना है। जैसे कि आप देखिए, ये मैंने बनाया ग्राफ पेपर पे। हम नीचे की ओर जाएंगे तो एक्स डैश, आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं, सभी संख्याएं धनात्मक हैं, ये धनात्मक हैं, ये धनात्मक हैं, धनात्मक हैं। मैंने कोई सा भी ऋण वाला संख्या नहीं लिया है यहाँ पर, तो ये सभी धनात्मक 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 हैं, है ना। इसलिए मुझे किस कौन से चतुर्थांश की जरूरत पड़ेगी, प्रथम चतुर्थांश की जरूरत पड़ेगी, है ना। किस चतुर्थांश की जरूरत पड़ेगी, प्रथम। तो ये एक्स अक्ष और ये वाई अक्ष, आप, आप अपने ग्राफ पेपर पे क्या खींचेंगे, एक आड़ी रेखा और एक खड़ी रेखा, और इसे बराबर बराबर भागों में बिल्कुल व्यक्त करना, बांटना नहीं भूलेंगे, बराबर भाग ही होना चाहिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आगे भी ले सकते हैं ग्यारह, ठीक है।
और इसके नीचे आप जाएँगे तो ऋणात्मक संख्याएँ मिलेंगी, इधर आप जाएँगे तो भी ऋणात्मक संख्या मिलेगी। चूँकि यहाँ पर ऋण वाली संख्या नहीं है तो मुझे इस ऋणात्मक उस जगह की आवश्यकता, उस चतुर्थांशों की आवश्यकता अभी नहीं है। तो ये हो गया, इधर भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, ठीक है। अब यहाँ पे पहला जो बिंदु दिखाई दे रहा है वो क्या दिखाई दे रहा है? एक्स अक्ष के समकक्ष दो और वाई के साथ इसकी जो दूरी है वो दिखाई दे रही है चार, ठीक है, दो और चार। तो चलिए जल्दी से ले लेते हैं, मैं इसे ब्लैक कलर से दिखाती हूँ। एक्स अक्ष के साथ इसकी दूरी दो, मतलब यहाँ पे दो है ना, ये ले लिए अपना जहाँ तक भी दूरी। और उसके बाद क्या दिखाई दे रहा है, वाई अक्ष के साथ में इसकी जो दूरी है वो दिखाई दे रही है चार। तो एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे चार, यहाँ पे चार, यहाँ पे चार, तो ये ओवरलैप एक बिंदु के ऊपर में दूसरा बिंदु हमें दिखाई दिया। तो ये दो और ये चार वाला हिस्सा, ये दो, ठीक है, और ये चार, तो ये हम इसे इस प्रकार से यहाँ पे लिख देते हैं दो चार, ठीक है। आगे क्या दिखाई दे रहा है, तीन और छः, तो जल्दी से देखते हैं हम, तीन और छः है ना, मैं इसे ब्लू कलर से दिखा रही हूँ। ये एक, दो, तीन, तो ये तीन दिखाई दे रहा है। और उसके आगे क्या दिखाई दे रहा है, छः, तो ये तीन तीन, हर जगह हर बिंदु से इसकी दूरी तीन है, तीन है, जहां तक आप तीन ले जाएंगे वहां तक ये तीन दिखाई देगा। अब वैसे ही वाई अक्ष के साथ में इसकी दूरी क्या दिखाई दे रही है, छः, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, वैसे ही यहाँ से भी छः, यहाँ से भी छः और यहाँ से भी छः, तो ये ओवरलैप हो रहा है यहाँ पर, है ना, एक बिंदु दूसरे बिंदु के ऊपर में। तो इस बिंदु को ए नाम दे दिया, इसे बी नाम दे दिया और ये हो गया तीन छः। तो इस प्रकार से आप यहाँ क्या देख रहे हैं, ये एक्स अक्ष क्या बता रहा है, आपको लिखना भी जरूरी है। एक्स अक्ष क्या बता रहा है, आपकी संख्या को दिखाई बता रहा है कि ये संख्या है और इस संख्या के समकक्ष इसका जो वाई अक्ष क्या दिखाई दे, क्या बता रहा है, ये गुणज, गुणज को बता रहा है। तो एक्स अक्ष बता रहा है संख्या को और वाई अक्ष क्या बता रहा है, गुणज को बता रहा है, है ना। तो इस प्रकार से आपने ये ग्राफ बनाया संख्या और गुणज के बीच में, ठीक है, कि यहाँ पर ये बिंदु इस प्रकार से हमें मिल रहे हैं, ये निर्देशांक हमें इस प्रकार से मिल रहे हैं। ये इसे खींच दीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से आप चार और आठ के बीच में भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे समय और दूरी को भी ले सकते हैं। आप संख्या और गुणज के बजाय यहाँ पर आ, आ, वर्ग की भुजा और वर्ग का परिमाप भी ले सकते हैं, जैसे कि आपकी किताब में दिखाया गया है। बहुत सारे उदाहरण आपके बुक्स में दिखाए गए हैं। तो बच्चों, इसमें मेन मेन यही चीज़ था कि आरेख क्या है, ग्राफ क्या है, इसके जो तल कौन कौन से होते हैं, इसमें जो चतुर्थांश, निर्देशांक, ये जो चीज़ें हैं, है ना, जो कुछ चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए। तो आज का मेन उद्देश्य यही था। तो आपको कोई प्रश्न होगा तो आप पूछ सकते हैं। अगर कुछ प्रश्न है बेटा? ठीक ठीक है ना। तो चलिए, आशा करती हूँ आपको सब समझ में आया होगा। ओके बच्चों। हम्म।